हाई एवरिवान वेलकम बेक तो मैं यूट्यूब चैनल वेस्ट ब्यूटी जीरो टू सो गाईज आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ फुल बोड़ी ब्लेच कैसे करते हैं और हमें किन किन बातों को ध्यान रखना चाहिए सो गाईज आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ली है ब्लैक डाइमड ब्लेच और हम इसको डार की स्किन पर करेंगे अगर आप फर्स्ट टाइम ब्लेच करने वाली हैं तो आप इस वीडियो को जरूर देखें और आप देख सकते हैं इसके अंदर एक्टिवेटर है तो हमें क्रेम और एक्टिवेटर को दोनों को मिलाना है लेकिन वो किस क्वांटिटी में मिलाना है वो मैं आपको बता देत हुए हैं फोरे बना रही ह거든 है इसके फीस के लिए तो यहां पर आप देख सकते हैं तो हम ने इनकी काफी डार्क है तो यहां पर हमने इनकी स्कीन के अकोर्डिंग थोड़ा सा एक्टिवेटर जादा रखा लेकिन जब हम फेस के लिए ब्लीच पेस्ट बनाते हैं तो उसमें हमें एक्टिवेटर बहुत कम रखना होता है और ब्लीच क्रीम के अकोर्डिंग हमें एक्टिवेटर डालना होता है लेकिन अगर बोड़ी हम थोड़ा एक्स्ट्रा भी हो जाता है तो इतने दिक्कत नहीं होती है क्योंकि हमारे फेस की स्किन बहुत जादा सैंसिटिव होती है जिस पर हमें बहुत जादा एक्टिवेटर जादा यूज नहीं करना है तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने ब्लीच क्रीम को अप्लाई कर रहे हैं पूरी बोड़ी पर और जहां पर इसकीन थोड़ा डार्क पार्ट होगा वहाँ पर आपको थोड़ा सा ब्लीच की लेयर थोड़ी मोटी लगानी है ताकि ब्लीच का अच्छे से कलर आ ज होती है तो आप जब ब्लीच पेस्ट बनाते हैं तो उसको बहुत अच्छे से बनाएं उसकी काफी देर तक मिक्सिंग करें ताकि एक्टिविटर और ब्लीच क्रीम दोनों अच्छे से आपस में मिक्स हो जाएं और जब अच्छे से पेस्ट बन जाता है और हम इसको स्कीन पर लगाते हैं तो बहुत ही अच्छे से रिजल्ट मिलता है और गाइज इसी तरीके से हम जैसे हमने हाथों पर लगाया उसी तरीके से हम पेट पर बैक पर और पैरों पर भी हम से उसी तरीके से लगाएंगे लेकिन आपको पेट पर लगाते वे ध्यान रखना है नाभी के त्रह सकीन पर लग देते हैं तो इसकीन बहुत जादा इचिंग होती है बहुत जब उससे बहुत जादा इचिंग होती है ना तो आपको तुरंत ब्लीच को हटा देना है क्योंकि जब बहुत जादा इचिंग होती है तो उसमें या तो आपने अक्टिवेटर जादा मिलाया है या फिर वह आपको सूट नहीं आई है तो आप इसमें आपको इसमें लेट न रही है या नहीं तो गाईस आप देख सकते हैं या पर मैंने पूरी बोड़ी पर लगा दी है तो यहाँ पर इनकी जो है बस पैरों की बैक साइड की ब्लीच रह गई है आपको सेम तरीके से आपको ब्लीच लगानी है और अगर आप ट्री ब्रैडल करते हैं तो आप उसमें के तुरंत बाद bleach मत करें क्योंकि अगर आप wax के तुरंत बाद bleach करते हैं तो इससे skin पर बहुत जादा दानी निकल जाते हैं या फिर rashes हो जाते हैं तो आप थोड़ा सा gap लेकर या तो bleach apply करें या फिर आप wax से पहले bleach apply करें लेकिन जैसे आप bleach करते हैं और hair growth बहुत जादा होती है बोड़ी पर तो आपको सब से पहले करना है wax और उसके बाद आपको करना है bleach तो आप उसमें अगर wax के एक घंटे बाद अगर आप पूरी बोड़ी पर bleach apply करते हैं तो उससे कोई दिक्कत नहीं होती है मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पर जो मैं यह बोड़ी ब्लीच कर रहे हूँ मैं यह फ्री ब्राइडल के लिए ही कर रहे हूँ यहाँ पर हमने इनकी पहले waxing की उसके बाद इनका facial किया क्योंकि हमें एक से 5 गंटा इनकी skin के लिए rest मिल गया था उसके बाद यहाँ पर हमने इनकी body bleach apply की तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने body bleach को apply कर दिया है और जब हम face के लिए bleach paste बनाते हैं वो अलग बनता है और skin के लिए अलग बनता है तो आप ऐसा मत करना कि आप मेरी वीडियो को देखकर face के लिए भी इतना ही paste बनाएं आपको जितनी नीड हो उतना आपको paste बनाना है तो guys यहाँ पर हमें आदे गंटे के बाद या 20-25 मिनट के बाद आपको skin से bleach को हटा देना है नॉर्मल पानी से आपको bleach हटा देनी है और फिर आपको एक बार फिर से clean पानी से एक बार दुबार से skin को साफ करना है तो guys skin clean होने के बाद आप देख सकते हैं कितना अच्छा result म बिला bleach होने के बाद अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो please वीडियो को like share comment करना और चैनल को subscribe करना thank you